WTC final ODI World Cup final में भारतीय टीम एक ही टीम से हर बार ट्रॉफी गवा बैठी है, ऑस्ट्रेलियन टीम। लेकिन इस बार कहीं ना कहीं फाइनल का बदला तो शायद ना ही ले पाए कह सकते हैं, क्योंकि बायलेटरल सीरीज होने वाली है। लेकिन ये दोनों देशों के बीच जब एक बायलेटरल सीरीज भी होती है वो भी किसी बड़े टूर्नामेंट से कम नहीं होती है।
बिल्कुल।
फैंस सबसे ज़्यादा एक्साइटेड रहते हैं इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया की सीरीज़ के लिए और इस बार तो होम सीरीज़ नहीं बल्कि अवे सीरीज़ यानी ऑस्ट्रेलिया के घर में होने वाली है पांच मैचों की टेस्ट सीरीज़ यानी बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी, जिसका सबको इंतज़ार रहता है।
बिल्कुल।
और अगर बात करें तो इस इस बार का जो बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी होने वाला है वो ऑस्ट्रेलिया में होगा और उसके पूरे के पूरे Schedule का ऐलान हो चुका है।
बिल्कुल मानिए, बात करें अगर टेस्ट cricket की, इतिहास में सबसे ज़्यादा टेस्ट cricket में कोई सीरीज मायने रखती है तो वो अभी तक हमेशा से एशेज रहा करती थी, जो कि इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में खेली जाती थी। लेकिन पिछले कुछ समय से जिस तरीके से हमने देखा इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच जो बीजीटी का रंग निखर के आया है, तो कहीं ना कहीं एशेज से ज़्यादा अब फैंस को, पूरे वर्ल्ड cricket के फैंस की मैं बात करूं तो उनको बीजीटी का इंतजार रहता है, क्योंकि जब ये दोनों टीमें भिड़ती हैं, जिस तरीके से इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया में जाके ऑस्ट्रेलिया को उन्हीं के घर में हराने की शुरुआत की और उसके बाद से एक स्ट्रीक बना ली है मैं तो कहूंगा, और अब जो है दोबारा उतरने के लिए तैयार है। भारत ऑस्ट्रेलिया में जाएगी और पांच मुकाबले खेलेगी और ऐसा मानिए पहली बार हो रहा है इतिहास में जब बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में पांच मुकाबले खेलेंगे इंडिया और इंडिया और ऑस्ट्रेलिया आमने सामने। तो एक बार जो वेन्यू है उन पे नजर डालते हैं और Schedule है उस पर भी हम नजर डाल लेते हैं कि कहां कहां ये पांचों मुकाबले खेले जाएंगे।
अगर
तो पहले मुकाबले की अगर बात करें तो जो 22 से 26 नवंबर में खेला जाएगा पर्थ में। सेकंड जो मैच है वो खेला जाएगा 6 से 10 दिसंबर के बीच एडिलेड में, जो कि डे नाइट मुकाबला होगा, पिंक बॉल से जो खेला जाएगा। तीसरे मुकाबले की बात करें 14 से 18 दिसंबर के बीच खेला जाएगा गाबा में, जहां गाबा का घमंड तोड़ा था ऋषभ पंत और शुभमन गिल की उस पारी ने। चौथा मुकाबला खेला जाएगा 26 से 30 दिसंबर के बीच मेलबर्न cricket ग्राउंड में, जो कि बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच होने वाला है। और पांचवा और आखिरी मुकाबला जो होगा 3 से 7 जनवरी के बीच खेला जाएगा सिडनी में।
बिल्कुल, ये था पूरा का पूरा बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी 2024 से 25 का पूरा पांच मैचों का Schedule. इसके वेन्यूज़ का ऐलान कुछ दिन पहले ही हो चुका था, लेकिन सबको Schedule का ऐलान था, Schedule का इंतज़ार था कि किस दिन कौन से मुकाबले होने वाले हैं।
बिल्कुल।
तो ऐसे में अब फाइनली यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया cricket ने पूरे Schedule का ऐलान भी कर दिया है, जिसमें हमें एक डे नाइट मुकाबला देखने को मिलेगा, हमें गाबा का मुकाबला फिर से देखने को मिलेगा। हम जब गाबा की बात करते हैं तो हमें जैसे कि ऋषभ ने भी हाईलाइट किया था कि हमें ऋषभ पंत की वो पारी वो याद आती है, और अब तो ऋषभ पंत फिट भी हो चुके हैं, आईपीएल 2024 में उनकी वापसी हो चुकी है।
बिल्कुल।
ऐसे में उस मुकाबले में हमें पंत खेलते हुए नजर आएंगे और क्या वैसा ही हिस्टोरिक मुकाबला हमें फिर देखने को मिलता है या नहीं, खैर वो तो तभी पता चलेगा। लेकिन फैंस अब ज़्यादा एक्साइटेड हो चुके हैं जब से उन्हें डेट्स का इंतजार, पर डेट्स का जब ऐलान हो चुका है। टीम इंडिया इस साल भरपूर कदर टेस्ट मैचेस खेलने वाली, क्योंकि अगले साल 2025 में डब्ल्यूटीसी का फाइनल होने वाला है।
फाइनल।
ऐसे में टीम इंडिया ने अपने घर में इंग्लैंड को तो हरा दिया पांच मैचों की टेस्ट सीरीज में, बांग्लादेश के साथ खेलेगी, न्यूजीलैंड के साथ होम टेस्ट है। इकलौती अवे सीरीज जो इस साल होने वाली है वो ऑस्ट्रेलिया के साथ है, वो भी उनके घर में जाकर, जिसमें टीम इंडिया पिछले दो बारी से लगातार उन्हें हरा रही है। तो टीम इंडिया इस बार जीत की हैट्रिक लगाना चाहेगी ऑस्ट्रेलिया के घर में और यही उनके टारगेट में होगा रोहित शर्मा की कप्तानी में।
बिल्कुल, और मान्या डब्ल्यूटीसी पॉइंट्स टेबल की भी बात करें तो यही दोनों टीम है जो अभी टॉप पर चल रही है और तीसरे नंबर पे न्यूजीलैंड हालांकि थोड़ी पीछे चल रही है, लेकिन वो भी किसी भी कभी भी किसी भी समय जो है वापसी कर सकती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन सबसे ज़्यादा अगर हम प्रेडिक्ट करना चाहें तो यही मोस्ट प्रोबेबली यही टॉप तीन टीमें जो हैं डब्ल्यूटीसी की मुझे लगता है दावेदार होने वाली है। और इंडिया के लिए सबसे बड़े खतरे की बात यही है कि इन दोनों ने एक एक बार डब्ल्यूटीसी फाइनल हमें हराया हुआ है। और जिस तरीके से हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की, अब जिस तरीके की वो फॉर्म में चल रही है, न्यूजीलैंड को दो टेस्ट मुकाबलों में उन्हीं के घर में उन्होंने हराया है, तो कहीं ना कहीं इंडिया की फॉर्म तो हालांकि अच्छी चली रही है, इंग्लैंड को टेस्ट सीरीज हराई इंडिया में, इंडिया में तो वैसे भी इंडिया को हराना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन जिस तरीके से ऑस्ट्रेलिया टेस्ट cricket भी अब मतलब उभर के आ रहा है, जिस तरीके से उनकी फॉर्म चल रही है, मुझे लगता है मुकाबला जो है ये सीरीज पूरी कांटे कांटे की होने वाली है। और साथ ही साथ हमें एडिलेड का मुकाबला भी नहीं भूलना चाहिए, जहाँ पे छत्तीस पे जो है भारत ऑल आउट हो गया था।
उधर पैट कमिंस कप्तानी करते हुए नजर आएंगे तो इधर रोहित शर्मा के अंडर हम खेलने वाले हैं। हमने रोहित शर्मा के अंडर हमने देखा कि इस बार हमने पांच मैचों की टेस्ट सीरीज खेली थी, वो भी इंग्लैंड के साथ, लेकिन अपने घर में खेला, टीम इंडिया ने बहुत डोमिनेंटली जीत हासिल की थी।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन ऑस्ट्रेलिया ऐसी टीम नहीं है जिसके खिलाफ टीम इंडिया डोमिनेंटली जीत हासिल कर सकती है, वन साइडेड जीत हासिल कर सकती है, वो भी खासकर उनके घर में जाके।
हम्म। वो टक्कर जरूर देगी।
2023 टीम इंडिया के घर में था, टीम इंडिया ने डोमिनेटली कहीं ना कहीं जीत हासिल फिर भी कर ली थी, हम कह सकते हैं अपने घर में था, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के घर में जाकर इतने आसानी से हराना बिल्कुल भी आसान नहीं है।
बिल्कुल।
पिछली बार जैसे कि यहाँ पे हाईलाइट भी किया कि वो छत्तीस ऑल आउट हमें याद है किस तरह से हमने देखा था, पांच डेब्यूज भी उस सीरीज में ही हुए थे जहाँ टीम इंडिया ने बहुत मुश्किल से, लेकिन वो चार मैचों की सीरीज में अपनी सीरीज अपने नाम कर ली थी। लेकिन अब ये पांच मैचों की सीरीज क्या टीम इंडिया अपने नाम कर पाती है, ऑस्ट्रेलिया को टक्कर कर ही देती है, गाबा का मुकाबला कौन जीता है, कौन सा खिलाड़ी जो है इस सीरीज में जो है वो उभर के आता है, कितने यहाँ पर डेब्यू या तो देखने को मिलते हैं या फिर जो सीनियर है वो लीड करते हैं, वो देखना होगा इन पांच मैचों की सीरीज में।
बिल्कुल।
लेकिन फिलहाल के लिए जो ये शेड्यूल आया है इस बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए और साथ ही toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए।